Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ व्लॉग वेजी इंडिया का ही sizzler खाने। जी हाँ, बहुत पॉपुलर है sizzler, जो धुआंधार निकलता है, बहुत सारे जन को पता है और बहुत सारे जन को पता नहीं है। देखिए, इंडियन वेजी इंडिया में मैं आई हूँ। ये वहाँ के पिक से है और नीचे ज्ञानी इसके साइड वाला है वही। देखिए ये sizzler धुआंधार लग रहा है ना, एकदम मस्त। ये इंडियन क्यूजिन sizzler है, इसमें chinese sizzler भी आता है, मैक्सिकन भी आता है, लेकिन मैंने इंडियन चूज़ किया। देखिए क्या लग रहा है। ये है सूप मैंने पिया और ये है indian sizzler. इसके अंदर से पूरे पनीर और चाइनीज़ राइस बहुत कुछ है, मैं निकाल के दिखाऊंगी कि ये है मैक चीज़, क्योंकि मैक्रोनी और चीज़ का है कॉम्बो। और ये है आइसक्रीम्स, बहुत ही टेस्टी थे। मैं एक एक करके बताऊंगी, ज्ञानी से लेके आए थे हम लोग। चले बनाते हैं व्लॉग, लेट्स गो। ये हूँ मैं ऑर्डर देने के बाद, ये हूँ मैं ऑर्डर देने के बाद हम लोग बैठे हैं। देखिए ये है soup, hot and sour one by two लिया मैंने सूप वाटर, और मैंने वोट डालने गई थी। ये हमारा फ़र्ज़ है, वोट डालना ज़रूरी है। देखिए ये हॉट एंड सॉर सूप बहुत ही टेस्टी, हमेशा मंचाओ सूप पीते हैं हम लोग। मैंने हॉट एंड सॉर सूप मंगाया, उसको मैंने नूडल्स भी मंगाया, उन्होंने दिया। उसके बाद ये है, देखा ना sizzler, इंडियन क्यूजिन sizzler, बहुत ही टेस्टी, एकदम धुआंधार। देखिए आते साथ सब देखने लगे थे, एकदम धुआंधार मस्त लगता है। ई थ्री ट्वेंटी नाइन करीब था कुछ, इसके अंदर दो जन तो खा ही नहीं पाए, हम लोग घर पे लेके आ गए वापस। बहुत सारे चीज़ होता है, फिर वो आके सर्व करने लगे। देखिए ये अब मंचूरियन बॉल्स है, उसके अंदर चाइनीज़ है, और क्या बोलते हैं कि मंचूरियन बॉल्स है और पनीर है, बेबी कॉर्न करी, और ये निकल रहा है राइस। और निकाल के दिखाएंगे। देखिए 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 ये साहिल को सर्व हो रहा है। ये देखिए कितना मस्त ग्रेवी के साथ, मतलब चार चीज़ एक साथ रहता है, एक तो ग्रेवी, एक तो राइस, एक तो नूडल्स, और एक मतलब, अम, क्या बोलते हैं कि मंचूरियन बॉल्स जैसे रहते हैं वो बॉल्स। बहुत ही टेस्टी लग रहा था, एकदम अलग से, और आधा डन कुक रहता है, मतलब पूरा पका नहीं रहता सब्जियाँ, तो आधा डन रहता है। उसे क्रंचीनेस इतनी अच्छी लगती है। मैं तो बोलती हूँ किसी को भी, कोई भी जाए तो एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये sizzler पत्ता गोभी में पूरा एक करके लगे, इतना गर्म रहता है, नीचे का प्लेट प्लेट बहुत ही गर्म रहता है। वो खुद आके सर्व करते हैं ऐसे। देखिए चारों पोर्शन दिखा रही हूँ मैं, देखो राइस का ये सब कितना धुएंदार है। सबसे पहले मैं राइस देखती हूँ, फ्राइड राइस है ये, हम्म, बहुत ही टेस्टी है। और ये बॉल्स है, वो मंचूरियन बॉल्स जैसे रहते, पूरे वेज बॉल्स है, उसके अंदर करी के साथ था।
<coughs> वो मैं खा रही हूँ। बहुत ही गरम गरम है, एकदम अलग टाइप लगेगा आपको, कुछ ऑर्डर करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ अब ये कर लो, खा लोगे तो पेट भर जाएगा। और ये है नूडल्स, और उसके अंदर पनीर उनीर सब कुछ था, एकदम ग्रेवी सब चीज़ एक साथ मिल जाएगा आपको। हम लोग के नूडल्स अलग से, सब्जी रोटी, मतलब अलग से चीज़ें मंगाते हैं ना, राइस या फ्राइड राइस, ये सब ज़रूरत नहीं है। आप लोग एक बार आके ज़रूर इंडियन क्यूजीन वाला ये अपना sizzler मंगाइएगा, धुआंधार। इसका टेस्ट भी एकदम अलग है। इसके साथ चाइनीज़ वाला भी आता है, पूरा नूडल्स का नूडल्स सब रहेगा उसके अंदर, लेकिन ये पूरा मिक्स मैंने मंगाया था ताकि मुझे पता चले इसमें क्या क्या आ रहा है। हम लोग तो एकदम सूप पिए थे और इसको खाने के बाद बहुत ही अच्छा लगा, तो ज़्यादा खा नहीं पाए। फिर उसके बाद मैं मैंने बेटे को बोला कि चलो इसको पैक ही करा लेते, दिखने में भी सुंदर लग रहा है, थोड़ा बहुत बच गया था तो ये मैं खा रही हूँ। टेस्टी टेस्टी, कभी कभी ऐसे चीज़ें भी ट्राई करना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही। इसे मैक्रो चीज़ बोलते हैं, मतलब पूरा चीज़ भरा पड़ा है मैक्रोनी में, मतलब पास्ता में। बहुत ही टेस्टी था। मेरा बेटा बोला नहीं नहीं इसको मंगाते मंगाते, वैसे ऑलमोस्ट हम लोग फुल हो चुके थे, फिर भी ये बोल रहा था मेरे को खाना है। मैंने चलो ठीक है ले ले। देखिए ऐसे चीज़ पुल ऑफ क्या आता है पास्ता में, जो बच्चों को तो बहुत ही पसंद है, इसलिए मेरा बेटा बहुत दिन से बोल भी रहा था। और जब भी आता है हम लोग इंडियन कुजीन उजीन सब ऑर्डर कर लेते हैं। मैंने चलो आप खा लो करके। तो ये देखिए पूरा मंगाया, ये भी तीन सौ तक है। देखिए बड़ा मज़ा आता है ऐसे चीज़ पुल, जैसे पिज़्ज़ा खाते हैं हम लोग, चीज़ पुल ऊपर आता है, मतलब ऐसा खींचने को पुल कहते हैं, चीज़ पुल। <laughs> तो ये बच्चों को बहुत पसंद आता है, ये बहुत ही टेस्टी था। लेकिन ऑलमोस्ट मैं फुल हो चुकी, मैं थोड़ा सा ली टेस्ट करने के लिए, उसने थोड़ा बहुत खाया और बाकी पूरा उसने भी अपना पैक करा लिया। देखिए ऐसा चीज़ पुल होता है, जो चीज़ लवर है उनके लिए तो हेवन है जी। एक बार तो बच्चों को ट्राई करना बनता, बच्चों लोग के लिए ट्राई कीजिएगा तो बहुत ही अच्छा लगा। पूरा ऑलिव्स और पूरे करके तो इसके अंदर डाल रही हूँ मैं ऑरेगानो, ऑरेगानो और चिली फ्लेक्स ज़रूर डालेगा, इसका टेस्ट इन्हेंस होगा, जिससे बहुत ही अच्छा लगेगा। मैंने बहुत कम कम लिया, तो साहिल बोल रहा था कि नहीं नहीं और थोड़ा सा लो तभी आपको टेस्ट लगेगा, ताकि मतलब चीज़ का टेस्ट एकदम माइल्ड रहता है ना। ये दोनों चीज़ें डालने पर ही आपको पिज़्ज़ास में भी देखो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो बस इसको डाल के मैं टेस्ट कर रही हूँ। आह बढ़िया बढ़िया, हम्म, बहुत ही टेस्टी था, हम्म, बहुत ही अच्छा है। एक बार ज़रूर ट्राई करना बनता है। ये गैनीस के बगल में मैंने आइसक्रीम्स लेके आई, क्योंकि हम लोग टाइम हो जा रहा था और बारिश खूब गिर रही थी, तो मैं बोली चलो पैक करा के लेके आते हैं। देखिए मैं दिखाती हूँ, दो आइसक्रीम्स लेके आए हम लोग ने, फोर ट्वेंटी हो गया हम लोग का। ये है मेरा वाला शायद खुलेगा, ये साहिल का है। ये चॉकलेट ब्राउनी फज है ये, ये देखिए चॉकलेट ब्राउनी फज, मतलब ब्राउनी जो केक्स होते हैं ना उसके बाइट्स पूरे हैं चॉकलेट के साथ पूरा। और ये किटकैट किटकैट ब्राउनी फज है ये।
ये किटकैट संडे है, ये किटकैट संडे, ये ब्राउन फौजी है और सेकंड वाला किटकैट संडे है।
देखिए ये चॉकलेट ब्राउनी फज मैं खा रही हूँ, बहुत ही मज़ेदार। और ये किटकैट फज है ये किटकैट, और अंदर वैनिला आइसक्रीम भी है एकदम अंदर तरफ। तो घर में जा आके मैंने उसको पूरा ओपन करके इसको मैं खा रही हूँ। ये है किटकैट। मैं अपने शक्ल पूरा इसलिए नहीं दिखा रही, मैं चेंज कर चुकी थी, मैं नाइटी <laughs> मैं वो तुम्हें नहीं दिखाना चाह रही थी, तो इसलिए ना मैं इसे सिर्फ आइसक्रीम खा के दिखा रही हूँ कि बहुत ही टेस्टी है। ज्ञानीस का आइसक्रीम तो बहुत फेमस है जी। आप जा अभी तो घर में भी उन लोग डिलीवरी कर रहे हैं, आप लोग स्विगी और जोमेटो में देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी था। कैसा लगा आपको व्लॉग? मुझे like share subscribe my channel. आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलेगा। कैसा लगा आप लोग को भी पूरा मेरा ये व्लॉग और मैं कैसी लग रही हूँ आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा व्लॉग? Thanks for watching.